जुलाई की आज 22 तारीख है और जिन मेरे भाई बहनों ने वो मेरा वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने छोटी सी बोतल में बेलें ग्रो करना सिखाई हैं तो उन बेलों को हमने अभी सपोर्ट कैसे देनी है, सहारा किस तरीके से देना है मैं देती हूँ। तो छोटी छोटी बॉटल्स में आपने मेरे गार्डन में भी फूल खिले हुए देखे होंगे। तो मैं किस तरह से उनको स्टैकिंग लगाती हूँ, किन चीज़ों का ध्यान रखती हूँ। नमस्कार जी, मैं मंजू। आज मैं आपको क्या बताने वाली हूँ वो मैं पहले ही अभी कह चुकी हूँ और जो छोटी बॉटल्स में मैंने बेलें ग्रो करना सिखाई थी तो उनका मैं अपडेट भी दे दूँगी। तो किस तरह से वो बेलें मेरे जो छोटी छोटी बॉटल्स में वो बढ़ रही हैं और किस तरह से उन्हें सपोर्ट देनी है। तो वीडियो बनाते हुए मैंने आपको बताया था कि दो सीड हमें ग्रो कर देने चाहिए, अगर दो निकलाते हैं तो फिर एक बेल हमें हटा देनी चाहिए और एक बेल हमें रहने देनी चाहिए। तो चलिए अभी मैं दोनों बेलें दिखाती हूँ, चूँकि कल मेरे यहाँ बारिश हुई है बहुत टाइम के बाद, पर उतनी मज़ेदार नहीं हुई जितनी कि आ, सोचा हुआ था। तो अभी भी जैसे बादल आ रहे हैं और फिर धूप आ जा रही है, तो इसी तरह का मौसम रह रहा है। बारिश तो बताई गई है, तो देखो क्या होता है। तो ये आप देख रहे होंगे छोटी सी बोतल और इसमें भी मिट्टी जो है इतनी सी मैंने भरी हुई है। ये निशान दिख रहा होगा, ऊपर की खाली दिख रही होगी, तो इतनी सी मिट्टी में, जरा सी मिट्टी में तो मेरी ये बेलें कितनी अच्छे से ये फैल रही हैं। तो इन पे जैसे मैंने बताया कि एक बेल चलने दूँ, क्योंकि बड़ी कम खुराक है तो एक बेल अच्छे से चलेगी, बट ये दोनों ही बड़ी अच्छी चल रही हैं, तो मुझे हटाने का वो मन नहीं कर रहा है। तो इनको सहारा कैसे देना है, अगर मैं इन्हें अच्छे से सहारा दूंगी तो इन पे जो है बहुत ही अच्छे से फिर इनकी ग्रोथ होगी और फूल अच्छे से आएंगे। कई बार ये होता है कि जो ये नए सिरे जो बढ़ने वाले होते हैं तो कहीं ना कहीं इधर उधर ये जो पकड़ अपनी बना लेते हैं और फिर बेल देखने में अच्छी भी नहीं लगती। अगर हम स्टैकिंग लगा देते हैं इसे, कोई लकड़ी का सहारा या किसी भी चीज़ का, रोड का, कोई लोहे की रोड ले लो, कुछ भी ले लो, तो ये छोटी सी बोतल में किस तरह से देना है। बड़े पोट होते हैं तो वो हमें जो है उस हिसाब से उनको सहारा पौधों को देते हैं। अब छोटी बोतल में किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। तो चूँकि इनमें बहुत कम मिट्टी है और बहुत कम मिट्टी है तो ये जो रूट्स भी पूरी इसमें फैल चुकी होंगी, और अगर हम बड़ी मोटी लकड़ी लगाते हैं तो रूट्स जो हैं डैमेज होने का हमें डर बना रहेगा। अभी पतली भी लगाएंगे तो उससे भी कुछ एक रूट्स जो हैं ख़राब हो सकते हैं। सबसे बढ़िया ये रहता है कि जब सीड लगाओ तो तभी आप इन्हें सहारे के लिए कोई लकड़ी भी लगा दूँ। तो छोटी छोटी बोतल में आपने ये मेरे गार्डन में जो MorningGlory लगी देखी होगी, उस पर फूल भी देखे होंगे, तो आपके सामने ही मैंने ये ग्रो किए हैं, तो ये अपडेट भी हो गया और किस तरह की स्टैकिंग लगानी है। तो मेरे गार्डन में जो नीचे ये वो लगा हुआ है कनेर का जो पौधा लगा है, तो उसकी कई सारी ब्रांचेस मैं कट करके ऐसे रख देती हूँ स्टैकिंग लगाने के लिए। तो मुझे इस तरह का ये लेना है, बहुत मोटी नहीं लेनी है। और बोतल को ऐसे लग, करके अब जगह देखनी है कि कहाँ पे ज़्यादा जगह है। तो दोनों बेलें ऐसी हैं हमारी, ये इस तरह से साथ में आ रही हैं। तो एक साइड में हमने इसके ये ऐसे रख के इसको दबा देना है, हल्के हल्के से दबाना है इस तरह से। ये ऐसे दिख रहा होगा आपको, इस तरह से ये हल्के हल्के से ऐसे दबा देना है। तो ये इतनी हार्डी बेल होती है कि अगर थोड़ी रूट्स इसकी डिस्टर्ब भी हो जाती हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस तरह से ये नीचे तक हमने ये दबा दिया इसको, इस तरह से ये दबा दिया नीचे तक। और ज़्यादा बड़ी अगर हम इसको सहारा देंगे तो फिर ये बोतल टिक भी नहीं पाएगी और इधर उधर ये लुढ़केगी। तो इसके ये जो हमने सहारा दिया है ये ताकि हिले नहीं, तो ये बारीक बारीक लकड़ियाँ जो बड़ी आ, काम की होती हैं, अगर ये मोटी है तो थोड़ी और बारीक इससे ले सकते हैं। तो ये एक साइड में इसमें इस तरह से ये लगा दो, जो ऐसे ऐसे करके इस तरह से जहाँ इसको दबाया वहीं लगा दो। तो इससे फिर ये है कि ये जो लकड़ी है आपकी हिलेगी नहीं। तो अब मैं धीरे से इस बेल को ऐसे चढ़ाना शुरू कर देती हूँ। तो ये मैंने छोटू सी बोतल में इस तरह से ये स्टैकिंग लगा दी है, सहारा दे दिया है। और एक बेल इस तरफ को ऐसे करते करते कर्ल करते और एक उस तरफ को करते हुए तो ये चढ़ा दी है। और लकड़ी अगर ऐसी मिल जाए आपको इस तरह का कट ऊपर लिए हुए तो बेलें फिर फिसलती नहीं है नीचे में। तो यहाँ तक पहुँचेगी तो हम इसको बांध सकते हैं या फिर ये अपने आप ही पकड़ बनाए रखेंगी। तो इस तरह से चार इंची बोर्ड में भी मैंने आपके सामने ये जो MorningGlory ग्रो करना सिखाई थी, तो इसमें मैंने ये बड़ी रोड लगाई है और साइड में ये छोटे छोटे पत्थर भी काम आ जाते हैं रोड के साथ ताकि ये अच्छे से बनी रहे। तो इस तरह से ये देखिए, और जैसे जैसे ये ऊपर जा रही है तो फिर मैं इसको हाथ से ऐसे इस तरह से करती जाऊंगी, नीचे को करती जाऊंगी। तो नीचे को ये ज़्यादा घनी हो जाएगी और ऐसे से पूरे फैल जाएगी और फिर ऐसे फूल आते रहेंगे। और इसी रोड पे मैं इसको चढ़ाना पसंद करूँगी, मतलब इसको नीचे नीचे ऐसे करती जाऊँगी, ये नीचे नीचे ऐसे ऐसे हो जाती है इस तरह से, खूब घनी हो जाएगी। तो ऐसे ये नीचे की तरफ़ कर दूँगी इसको। तो इसी पे ही पूरी मेरी भी ये बेल चढ़ जाएगी और कई बार इस तरह से आपने मेरे गार्डन में ये देखे हैं। कुछ दस इंची जो पोट में MorningGlory मैंने इस तरह से भी ये चढ़ाई है। तो बारिशें अगर आ जाएँ हमारे यहाँ तो फिर तो बड़े मज़ेदार ये इतने अच्छे से फैलेंगे। तो इतनी गर्मी में जो है मेरे पौधे कई सारे जो हैं झुलस गए हैं। तो मेरे ख्याल अब आप समझ गए होंगे छोटे छोटे पत्थर छोटी छोटी लकड़ियाँ, ये मैं बिल्कुल भी बेकार नहीं जाने देती हूँ, जो स्टैकिंग लगाती हूँ। तो बस ये देख के लगाती हूँ कि गमला कितना बड़ा, कितनी ज़्यादा मिट्टी है, कितना बड़ा पौधा है तो उसी हिसाब से फिर मैं स्टैकिंग लगाना पसंद करती हूँ। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। और कल मेरे, कल मैंने वीडियो डाला था मेरे गार्डन में खूब सारी चिड़िएँ आती हैं तो छोटी मोटी चिड़ियाँ वो दूसरी वाली तो पूरा दिन भर खाना पीना खाती रहती हैं, पर जब हम साथ सा उनके पास आते हैं तो वो उड़ जाती हैं। तो और जो पैरेट्स होते हैं वो सिर्फ़ सुबह के टाइम ही आते हैं। तो पैरेट्स सुबह जो है इसी जगह पे आके वो खाना अपना खाते हैं और अभी जब बाद में वो फिर उड़ जाते हैं खाना खा पी के। बाकी चिड़ियाँ तो पूरा टाइम रहती हैं वो गार्डन में।